ऐसा ही जीवन है, अभी है अभी नहीं, क्षीणभंगुर है। इस क्षीणभंगुरता को जिसने समझा वही धर्म में प्रवेश करता है। इस क्षण भंगुरता को जिसने ना समझा वह भटकता रहा, कोल्हू के बैल जैसा जूता गोल गोल घुमाता रहता। इसी को बौद्ध ने कहा, एस धम्मो संतनो। जी हाँ, ओशो भगवान ने किस तरीके से भगवान बौद्ध के बारे में बताया है, जरा आप भी सुन लीजिए। जीवन क्षण क्षण परिवर्तनशील है, इसे देख लेना परम नियम है। ऐसा हमें दिखाई नहीं पड़ता। आँख पर कोई पर्दा है जो देखने नहीं देता। रोज देखते हैं चारों तरफ मौत को घटते, फिर भी यह बात मन में बैठती नहीं कि मैं भी मरूंगा। रोज देखते हैं पीले पत्तों को गिरते, लेकिन मन यही कहे जाता है कि मैं सदा हरा रहूँगा। रोज देखते हैं जवानी को बुढ़ापे में बदलते, स्वास्थ्य को बीमारी में गिरते। रोज देखते हैं किसी को धूल में खो जाते, लेकिन मन यही आशा संजो कर रखता है, यहाँ यह औरों के साथ होता है, मेरे साथ न हुआ न होगा, मैं अपवाद हूँ। जिसने समझा अपने को अपवाद, वह संसार से मुक्त नहीं हो सकेगा। जिसने समझा कि नियम शाश्वत है, कोई भी अपवाद नहीं है। जी हाँ, यह भगवान ओशो ने कहा। जो हरा है वह पीला होकर झरेगा, जो जन्मा है वह मरेगा, जो अभी युवा है कल थकेगा और बूढ़ा भी होगा। यहाँ हर चीज बनती और बिगड़ती है, सतत प्रवाह है, यहाँ कुछ भी स्थिर नहीं है, यानी अस्थिर नहीं है। एक क्षण भी स्थिर होने की आशा रखना महाभ्रमित है और स्थिर होने की आकांक्षा से ही सारे दुख का जन्म होता है। जो नहीं होने वाला है वह हो जाए, इसी आकांक्षा में तो दुख की उत्पत्ति है, क्योंकि वह नहीं होगा और तुम दुखी हो जाओगे। जवान हो, जवानी को स्थिर बना लेने की आकांक्षा है, सदा जवान रहूं, यह नहीं होगा, कभी नहीं हुआ है और यह न होगा, यह नियम के विपरीत है। तो तुम असंभव की कामना कर रहे हो, फिर कामना टूटेगी, पूरी तो हो नहीं सकती, टूटेगी ही, तब विषाद होगा, तब गहन अंधेरे में खो जाओगे और तब ऐसा लगेगा कि पराजित हुए हो। पराजित सिर्फ कामना हुई है, तुम नहीं। लेकिन कामना को कामना से समझे समझता था एक अपने को, इसलिए लगता है पराजित हुआ हो।
फिर भी सीखोगे नहीं, फिर भी क्षण भंगुर को पकड़ोगे नहीं। पानी के बबूले को थिर बनाने की आकांक्षा है। जो फूल तुम्हारी बगिया में खिला, सदा खिला रहे, ऐसा ही खिला रहे, ऐसे ही सुगंध उठती रहे। झरेगा फूल कल सुबह, पंखुड़ियाँ गिरेगी धूल में, तब तुम रोगे, तब आंसू संभाले न संभलेंगे, लेकिन तुम्हारे रोने का कारण तुम ही हो। तुमने गलत चाहा था, तुमने असंभव चाहा था, जो नहीं होता है वैसा चाहा था, इसलिए विषाद है। काश तुम देख लो उसे जो होता है और वही चाहो जो होता है। तो चाह मर गई। चाह का अर्थ ही है जो होता है उसके विपरीत चाहना, जैसा नहीं होता है वैसा चाहना, जो होता है उसकी स्वीकृति, उसके साथ समरस हो जाना। चाह मर गई। जवानी बूढ़ी हो जाती है, तुम भी स्वीकार कर लेते हो। जीवन मृत्यु में परिणत हो जाती है, तुम अंगीकार कर लेते हो। सुख दुखों में बदल जाते हैं, दिन रातों में ढल जाते हैं, तुम जरा भी ना नुच नहीं करते। तुम कहते हो जो होता है होता है, जैसा होता है वैसा ही होगा, तो वहाँ वासना है। वासना सदा विपरीत की वासना है। इसी विपरीत की आकांक्षा को बुद्ध ने कहा तन्हा तृष्णा। किसी से तुम्हारा प्रेम हुआ, अब तुम सोचते हो यह प्रेम सदा रहे। यहाँ कुछ भी सदा नहीं रहता है। अब तुम कहते हो इस प्रेम को बांध रख लूं, द्वार दरवाजे बंद कर दूं कि यह प्रेम झोंक प्रेम का झोंका कहीं बाहर ना निकल जाए। हथकड़ियां डाल दूं, बेड़ियां पहन दूं, प्रेम को ताले पर ताले जड़ दूं, कहीं यह प्रेम चला ना जाए। बामुश्किल तो आया है, कितना पुकारा तब आया है। यह याद रखना, न तुम्हारे पुकारने से आया है, न तुम्हारे रोकने से रुकेगा। आता है और अपने से जाता है। अपने से तुम चेष्टा करके प्रेम कर सकोगे। तुम्हें कोई आज्ञा दे, करो इस व्यक्ति को प्रेम, तुम कर सकोगे? जब आता है और तब आता है, तुम अवश्य हो।
जिसके आने पर बस नहीं, उसके जाने को कैसे रोकोगे? जो आते समय तुम्हारे हाथ से नहीं आया, वह जाते समय तुम्हारे हाथ से रुकेगा भी नहीं। हवा का झोंका है, आया और गया। इस सत्य को समझ लेना धर्म को समझ लेना है, क्योंकि यह इस सत्य को समझ में तो तृष्णा गिर जाती है, मांग मिट जाती है। जो होता है उसे स्वीकार कर लेते हैं, जो नहीं होता है वह नहीं होता है, उसे भी स्वीकार कर लेते हैं। फिर जैसा है वैसे में ही तृप्ति है। इस तृप्ति में ही तृष्णा से मुक्ति है। तृष्णा को ठीक से समझना जरूरी है, क्योंकि तृष्णा का सारा झाल है। तुम बंधे संसार से नहीं, तुम बंधे तृष्णा से। संसार को गालियां मत दो, तृष्णा से बंधे हो तो तुम तृष्णा को समझो। तृष्णा को भी गालियां मत दो, क्योंकि गालियां देने से कोई समझ पैदा नहीं होती, निंदा करने से कोई बोध नहीं पैदा होता। उतरो, आंख खोल कर तृष्णा को देखो। कितनी बार हारे हो, सदा हारे हो, जीत कभी हुई नहीं, किसी की नहीं हुई। और जब तुम्हें लगती है जीत हो रही है, तब ध्यान रखना तुम्हारी नहीं हो रही है। इसलिए हार जब तुम्हारी होगी तब तुम्हें तुम्हारी नहीं होगी। यहाँ जीवन अपने नियम से चलता है। कभी कभी संयोगवशात तुम नियम के साथ पड़ जाते हो, साथ पड़ जाते हो, अच्छा लगता है। जब जब साथ छूट जाता है तब तब दुख और पीड़ा होती है, कांटा गड़ता है। तुम सदा नियम के साथ हो सकते हो, फिर वहाँ सुख है, फिर आनंद है। सदा नियम के साथ होने का अर्थ है जो होगा उसके साथ अन्यथा नहीं चाहूँगा, जैसा होगा उससे रत्ती भर भी अन्यथा नहीं चाहूँगा। दुख होगा तो दुख अंगीकार करूँगा, सुख होगा तो सुख अंगीकार करूँगा। मैं अपने को बीच से हटा लूँगा, जो होगा उसे होने दूंगा। मैं रिक्त हो जाऊंगा, अड़चन नहीं डालूंगा, बाधा नहीं डालूंगा, मांग खड़ी नहीं करूंगा, अपेक्षाएं नहीं रखूंगा। मैं दूर हट जाऊंगा, जैसे मैं रहा नहीं। आए हवा का झोंका ठीक, ना आए ठीक। सूरज की किरण।
आए ठीक ना आए ठीक, उजाला आए अंधेरा आए, सुख के दिन और दुर्दिन आए, जो भी आता है आए, मैं तो हूं ही नहीं। ऐसी भावना में फिर कहाँ दुख है, फिर कहाँ विषाद है। इस भाव दशा को बुद्ध ने निर्वाण कहा। तुम रिक्त हो जाओ, शून्य हो जाओ, तुम बीच में ना आओ तो निर्वाण है। निर्वाण महासुख है। ये सारे सूत्र तृष्णा के ऊपर है। इसके पहले कि हम सूत्रों में उतरे, उन परिस्थितियों में चले जब ये सूत्र कहे। पहला दृश्य, भगवान गौतम बुद्ध श्रावस्ती के जेतवन में विहारते थे। श्रावस्ती के नगर द्वार पर बसे हुए केवट गांव के मल्लाहों ने अचिरावती नदी में जाल फेंककर एक स्वर्ण वर्ण अद्भुत मछली पकड़। अद्भुत थी मछली, स्वर्ण वर्ण था उसका, जैसे सोने की बनी हो। उसके शरीर का रंग तो स्वर्ण जैसा था, किंतु उसके मुख से भयंकर दुर्गंध निकलती थी। मल्लाहों ने इस चमत्कार को जाकर श्रावस्ती महाराजा को दिखाया। ऐसी मछली कभी उन्हें पकड़ी नहीं, ऐसी सुंदर काया कभी देखा नहीं था किसी मछली की, जैसे स्वर्ग से उतरी हो। और साथ ही साथ दुर्भाग्य भी जुड़ा था उस मछली के पीछे। उसके मुंह से ऐसी भयंकर दुर्गंध निकलती थी, वैसे दुर्गंध कभी नहीं देखी थी, जैसे भीतर नरक भरा हो। बाहर स्वर्ण की देह है और भीतर जैसे नरक। राजा भी चकित हुआ। न उसने सुना था कभी, न देखा था। ऐसी मछली पुराणों में भी नहीं लिखी थी। बुद्ध गांव में ठहरे हैं। राजा उस मछली को एक द्रोणी में रखवाकर भगवान के पास ले गया। सोचा चले उनके से पूछ ले, शायद कुछ राज मिल जाए। उस समय मछली ने मुख खोला, जिससे सारा जेतवन दुर्गंध से भर गया। जहां बुद्ध ठहरे थे, जिन वृक्षों के छाया में, वहां सारा जेतवन दुर्गंध से भर गया। ऐसी भयंकर उसकी दुर्गंध थी। राजा ने भगवान के चरणों में तीन बार प्रणाम किया। पूछा, भंते क्यों इसकी शरीर स्वर्ण जैसी है, किंतु मुख से दुर्गंध निकलती है? यह द्वंद्व कैसा है? यह द्वैत कैसा है? स्वर्ण की देह से तो सुगंध निकलती है, अगर और अगर दुर्गंध ही निकलती थी तो देह स्वर्ण की नहीं होनी थी। यह कैसा अजूबा है, आप कुछ कहें। तब भगवान बुद्ध ने अत्यंत करुणा से उस मछली की ओर देखा और बड़ी देर चुप रहे।
जैसे किसी और लोक में खो गए और फिर बोले, महाराज, यह मछली कोई सामान्य मछली नहीं है। इसके पीछे छिपा एक लंबा इतिहास है। यह काश्यप बुद्ध के शासन में कपिल नामक एक महापंडित भिक्षु था। यह त्रिपिटक कट त्रिपिटक कधर था, यानी जो महापंडित थे वो तीनों पिटक के जानकार थे, ज्ञानी थे। बड़ा तर्कनिष्ठ, बड़ा तर्क कुशल, स्मृति इसकी बड़ी प्रांगण थी और उतना ही अभिमानी भी था। अहंकार भी बड़ा तीक्ष्ण था, तलवार की धार की तरह था। इसने अपने अभिमान में भगवान कश्यप को धोखा दिया, अपने गुरु को धोखा दिया, उन्हें छोड़ा ही नहीं, वरन उसने विरोध में भी संलग्न हो गया। और इसने बहुत दिनों तक एक बुद्ध पुरुष का सत्संग किया था और उसके चरणों में बैठा था और उनकी छाया में चलता था। उसके फल से हमें इस स्वर्ण जैसा वर्ण मिला है। ऐसे देह तो इसकी स्वर्णमणि हो गई है, क्योंकि बाहर बाहर से यह उनके साथ था, लेकिन आत्मा से चूक गया। बाहर से तो सुंदर हो गया, लेकिन भीतर कुरूप हो गया है। बाहर से तो बुद्ध पुरुष के साथ रहा, भीतर ही भीतर विरोध का संजोग रहता रहा। तो बाहर सुंदर हुआ, भीतर कुरूप हो गया। बाहर सुन सोने जैसा स्वर्ण हुआ, भीतर सिवाय दुर्गंध के और कुछ नहीं है। बाहर तो बुद्ध की छाया का परिणाम है, भीतर यह जैसा ही है वैसा है। उस अंतर कुरूपता के कारण ही इसके मुख से भयंकर दुर्गंध निकल रही है। इसी मुख से इसने काश्यप भगवान का विरोध किया था और भली भांति जानते हुए कि यह गलत है, फिर भी विरोध किया। यह दुर्गंध उसी दगाबाजी और धूर्तता और अहंकार की गवाही दे रहा है। राजा को इस कथा पर भरोसा नहीं हुआ तो भरोसा ना हुआ तो भी तो कैसे हो, यह कथा कल्पित सी मालूम पड़ रही थी। फिर परिणाम क्या, फिर गवाही कहा। यह बोला, आप इस मछली से कहलवाए तो मैं मानूं। राजा ने बोला भगवान बुद्ध से। भगवान हंसते हुए अब करुणा से उन्होंने उस राजा की ओर देखा, वैसे ही जैसे पहले मछली की ओर देखा था।
और मछली से बोले, याद कर, भूले को याद कर, तू ही कपिल है, तू ही वह भिक्षु है जो महाज्ञानी था, जो काश्यप बुद्ध के चरणों में बैठा था, जो उनकी छाया में उठा। मछली बोली, हाँ भांति, मैं ही कपिल हूँ। और उसकी आंखों से आंसू भर गए। गहन पश्चाताप और गहन विषाद से। उस क्षण एक अपूर्व घटना घटी। आंसू भरी आंखों के साथ बुद्ध के समक्ष वह मछली तत्क्षण मर गई। उसकी मृत्यु के क्षण में उसका मुंह खुला था, लेकिन दुर्गंध विलीन हो गई थी। जीते ही जी दुर्गंध आ रही थी, मर कर तो और भी आनी थी। मर कर तो उनके उनमें भी दुर्गंध आने लगती है जिनमें दुर्गंध नहीं होती। लेकिन यह अपूर्व हुआ, मछली मर गई, मुंह खुले, आंख में आंसुओं से भरे, पश्चाताप, लेकिन पश्चाताप से ही उसे नहला गया, धो गया, पवित्र कर गया। उस पश्चाताप के क्षण में उसका अहंकार गल गया। किसी और बुद्ध के समक्ष अहंकार लेकर खड़ी थी, आज किसी और बुद्ध के समक्ष क्षमा मांग ली। वे आंसू पुण्य बन गए। वह मछली मर गई। इससे सुंदर क्षण मरने के लिए और मिल भी नहीं सकता था। एक सन्नाटा सा छा गया। सारे भिक्षु इकट्ठे हो गए थे मछली को देखने। फिर यह भयंकर दुर्गंध जो दूर दूर थे, जिन्हें पता भी नहीं हो था, वे भी आ गए कि बात क्या है, इस भयंकर दुर्गंध कैसे उठी। फिर महाराज को देखा, फिर बुद्ध के यह अद्भुत वचन सुने और फिर मछली को बोलते देखा और यही नहीं, फिर मछली को मरते देखा, रूपांतरित होते देखा, मृत्यु जैसे समाधि बन गई। और यह भी देखा चमत्कार के जीते जीते दुर्गंध भरी थी, मरते दुर्गंध विदा हो गई। इतना ही नहीं, जैसे ही पुरानी दुर्गंध धीरे धीरे हवा में झोंके ले गए, उस मरी हुई मछली से सुगंध आने लगी। जेतवन जैसे पहले दुर्गंध से भरा गया था, वैसे ही एक अपूर्व सुगंध से भर गया। वह भिक्षु पहचानते थे भली भांति। वह सुगंध कैसी? वह बुद्धत्व की सुगंध थी जैसे बुद्ध से आती थी। मछली उपलब्ध होकर मरी, एक क्षण में क्रांति घटी। क्रांति जब घटती है तो क्षण में घट जाती है। बुद्ध की बात है। सन्नाटा छा गया। बड़ी देर तक कोई कुछ ना बोला। लोग स्वग्न हो गए, उन्हें रोमांच हो गया। तब भगवान ने उस समय उपस्थित लोगों को चित दिशा को देखकर गाथाएं कही। इसके पहले कि हम गाथाओं में जाए, इस कथा के एक एक शब्द को हृदय में उतार जाने दो। समझो, भगवान गौतम बुद्ध श्रावस्ती के जेतवन में ठीक विहरते थे। गौतम उनका नाम था, उनके माता पिता ने दिया था। बुद्धत्व उनकी उपलब्धि थी क्योंकि वह निद्रा से जागे, अंधेरे से प्रकाश बने, मूर्छा गई, होश आया, दिया जल जला भीतर की, सो बुद्ध उन्हें कहते हैं। और जो भी जगा और जग गया वह भगवान हो गया। बुद्ध परंपरा में भगवान का वैसा ही अर्थ नहीं है जैसा हिंदू या इस्लाम या ईसाई परमात्मा में है। हिंदू, ईसाई, इस्लाम की परंपरा में भगवान का अर्थ होता है जिसने सृष्टि को बनाया है। बुद्ध परंपरा में भगवान का अर्थ होता है जिसने स्वयं को जाना है, क्योंकि बुद्ध परंपरा में इस संसार को बनाने वाला तो कोई है ही नहीं। यह संसार कभी बनाया नहीं गया, यह असृष्ट है, यह सदा से है। और यही बात ज़्यादा संगत मालूम पड़ती है। तुम देखते हो संसार एक वर्तुल में घूम रहा है। बीज बोते हुए वृक्ष बन जाते हैं, वृक्षों में फिर बीज लग जाते हैं, फिर बीज बो दो फिर वृक्ष बन जाते हैं, वृक्षों में फिर बीज लग जाते हैं। तुम ऐसी कोई घड़ी सोच नहीं सकते जब यह वर्तुल ना रहा हो। तुम ऐसा नहीं सोच सकते कि बीज हो जाए, बिना वृक्षों के बीज ना हो सकेंगे। और तुम ऐसा भी नहीं सोच सकते कि अचानक वृक्ष हो जाए। सृष्टि का तो यह अर्थ है।
यही होगा कि भगवान ने या तो बीज बनाए या वृक्ष बनाए, कहीं से तो शुरू करना होगा, लेकिन वृक्ष बिना बीज के नहीं हो सकते और बीज बिना वृक्ष के नहीं हो सकते। यह वर्तुल तोड़ा नहीं जा सकता। बच्चे बिना माँ बाप के नहीं हो सकते और जो माँ बाप है वो भी किसी के बच्चे हैं। यह वर्तुल तोड़ा नहीं जा सकता। यह परमात्मा शाश्वत है, सनातन है। इसको बुद्ध ने संतति कहा। यह धारा सदा से है, इसको कभी किसी ने बनाया नहीं। इसलिए श्रेष्ठता की धारा धारणा बुद्ध के विचार से जरा भी नहीं है। आकाश में बैठे भगवान की धारणा बुद्ध की परंपरा से बड़ी बचकनी है। वह मनुष्य की कल्पना है। कोई आकाश में बैठा हुआ है और कोई निर्माता है, न कोई नियंता है, फिर कैसे यह विराट चल रहा है? प्रश्न उठता है, कैसे यह विराट चल रहा है जब कोई संभालने वाला नहीं, कोई बनाने वाला नहीं, कोई नियंता नहीं, इतनी जटिल प्रक्रिया कैसे शांति से चल रही है और कितनी नियमबद्ध। इस नियमबद्धता को बुद्ध ने धर्म कहा, इस नियमबद्धता को परम नियम कहा। एस धम्मो संतनो। इसलिए बुद्ध की बात वैज्ञानिकों की रुचती है। आज पश्चिम में बुद्ध का प्रभाव रोज रोज बढ़ता जाता है, क्योंकि विज्ञान से बात तालमेल खाती है। विज्ञान भी कहता है नियम है, बस सब नियम से चलता है। जमीन में गुरुत्वाकर्षण है, इसलिए फल नीचे गिर जाता है। पानी का नियम नीचे को तरफ बहना है, इसलिए पहाड़ से उतर कर नदियों में बहता है, सागर में पहुंच जाता है। सारी चीजें नियम से चल रही है। नियम है, नियता नहीं है। नियम का अर्थ है परमात्मा व्यक्ति की तरह नहीं है, सिद्धांत की तरह है। और जो भी जग जाता है वह उस नियम के साथ एक हो जाता है। क्यों? क्योंकि यह उस नियम के से विपरीत आकांक्षा नहीं करता है। सोया हुआ आदमी नियम के विपरीत आकांक्षा करता है। सोया हुआ आदमी जैसे रेत निचोड़ और सोचे कि तेल मिल जाए, जगा हुआ आदमी ऐसा तेल को निचोड़ता है तो तेल पाता है, रेत को नहीं निचोड़ता है। जानता है रेत से तेल नहीं होता है।
और अगर रेत को निचोड़ कर तेल न मिले तो दुख नहीं होता, क्योंकि जो नियम के विपरीत है वह नहीं होता। फिर लाख प्रार्थनाएं करो, पूजाएं करो, हवन करो, यज्ञ करो, जो नियम के विपरीत नहीं होगा। बुद्ध धर्म में चमत्कार के लिए कोई जगह नहीं है, चमत्कार होते ही नहीं है। चमत्कार के नाम पर जो होता है सब धोखाधड़ी। नियम के विपरीत कभी कोई बात नहीं होती। जो होता है नियम के अनुसार होता है। जो स्थान भगवान का है, हिंदू, ईसाई, इस्लाम की परंपरा है, वही स्थान नियम का है। धम्म का, धर्म का बुद्ध और जैन लाओत्सु की परंपरा में जो कि लाओत्सु ने लाओ से कहा, उसी को बुद्ध ने धर्म कहा। धर्म का शब्द अर्थ भी होता है जिसने धारण किया है, जिस पर सब ठहरा है। लेकिन धर्म सिद्धांत व्यक्ति नहीं है। कोई धर्म कोई आदमी की तरह सिंहासन पर नहीं बैठा है। धर्म विस्तरणी है, प्रकृति के कण कण में धर्म छाया है। और जब सब जगह फिर भी भगवान का अर्थ है अन्यथा हो गया। फिर भगवान का अर्थ बनाने वाला ना रहा, बनाने वाला कोई है ही नहीं। बुद्ध को भगवान कहा है क्योंकि उन्होंने जाना, जागो, नियम के अनुकूल हो गए हो। नियम के प्राकृतिक कुलता में दिखी है, नियम के अनुकूलता से सुख ले सकते हैं। यह वैज्ञानिक बात है। तुम रास्ते पर संभल कर चलो तो पृथ्वी तुम्हें गिरती नहीं और तुम्हारी टांग नहीं तोड़ती और फ्रैक्चर नहीं होते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारी बातें हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलें। यह सारी गाथा भगवान ओशो की है। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।